हाय फ्रेंड्स, इस बार की ठंड के लिए यदि आप भी एक छोटा सा mini room heater buy करना चाहते हो, खरीदना चाहते हो, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। room heater हमें इसी डब्बे के अंदर मिलता है। इसके ऊपर लिखा होता है वॉल आउटलेट स्पेस heater, मतलब कि वॉल पे जो प्लग रहता है उसी में आप इसे डायरेक्टली प्लग इन कर सकते हो। क्विक एंड ईजी हीट, मतलब कि कहीं पे ये आसानी से इसे हीट कर सकता है। और ये 400 वाट के अंदर मिलता है हमें, ये 400 वाट का है। आप इसे कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हो, घर में, किचन में, ऑफिस में, कहीं पे आप इसे डाइनिंग रूम में भी यूज कर सकते हो। इसके ऊपर मेंशन किया गया है ये 15 डिग्री सेल्सियस लेके 32 डिग्री सेल्सियस तक तक आपका रूम को ये टेम्परेचर कम और ज़्यादा कर सकते हैं। इसके ऊपर दो बटन रहता है, उससे भी आप इसका टेम्परेचर को कम और ज़्यादा कर सकते हो। इसके ऊपर एक डिस्प्ले मिल जाता है और दो और बटन मिल जाता है मिल जाता है जिससे आप इसके फ़ैन के स्पीड को कम और ज़्यादा कर सकते हो। और एक और बटन रहता है जिससे आप इसके कितने आवर तक आप इसे यूज करना चाहते हो उसको आप उसमें सेट कर सकते हो। एक घंटा से लेकर आप इसे बारह घंटा तक आप उसे सेट कर सकते हो। मैं आपको सारा चीज़ आगे दिखाऊंगा। इसमें हमें एक इसे किस तरीक़ा से यूज करना है और किस तरीक़ा से ये वर्क करता है, इसमें सारा चीज़ दिया गया, आप इसे पढ़ सकते हो। चलिए हम आगे चलते हैं और इसमें क्या क्या फंक्शन दिया है सारा चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा। इसका क्वालिटी कैसा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये हमें ब्लैक कलर में मिलता है। इसके ऊपर हमें चार बटन मिलता है मिलता है इसके फंक्शन के लिए, और इसे ऑन ऑफ करने के लिए एक रेड स्विच मिलता है पावर का। इसका जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है और इसे मैंने लगभग दो से तीन दिन यूज किया, ज़्यादा देर तक यूज नहीं किया, लेकिन इसे जब बहुत ज़्यादा यूज करूँगा उसके बाद मैं आपको बताऊँगा इसका क्वालिटी कैसा है। इसके ऊपर हमें मेटल का फ्रेम मिल जाता है जहाँ से इसका हीट निकलता है। ये ब्लैक कलर का स्विच है, ये पावर का, इस, इस यहाँ से ये मेन और ऑफ ऑन ऑफ और ऑन होगा। ये जो आप प्लग देख रहे हो इसे आप रोटेट भी कर सकते हो। यदि आपका प्लग घुमा हुआ है, रोटेट है, तो आप इसे रोटेट करके लगा सकते हो। इसे यहाँ पे एक बटन है, उसे जब प्रेस कर दोगे और इसे रोटेट करोगे तो यहाँ पे आके ये फिक्स हो जाएगा। फिर से हम इसे बटन को प्रेस करके जब हम इसे रोटेट करेंगे फिर से ये यहाँ पे आकर फिक्स हो जाएगा। ये आप इसके ऊपर जो मेंशन किया गया है उसके बारे में जानते हैं। Product name handy heater, model number K L W double zero seven A, power है चार सौ वाट, वोल्टेज है टू ट्वेंटी से लेके two forty volt AC range पे वर्क करेगा। चाइना का बना हुआ है, इंडोर यूज ही ओनली करना है और made by V Tech, V Tech company के द्वारा यहाँ बना हुआ है। यहाँ पर तीन चार सिंबल है, आप देख सकते हो। डबल स्क्वायर का मतलब होता है, इसका मतलब है कि इसमें जितना भी वायर यूज किया गया है डबल इंसुलेटेड है, और इसका मतलब है इसमें पानी नहीं डालो। और इसका मतलब ये है कि यदि ये ख़राब हो जाए तो आप इसे फेंको फेंको नहीं, आप ये आसानी से रिपेयर हो सकता है। इसके ऊपर आप देखो यहाँ पर दो स्विच दिया गया है प्लस और माइनस का, इससे आप इसके टेम्परेचर को कम और ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पर हमें एक डिस्प्ले मिलता है जहाँ पर सारा चीज़ शो करेगा। ये स्पीड का है, यहाँ पर जो एक ब्लोअर लगा हुआ है, ये जब रोटेट करेगा तो उसका आप स्पीड को कम और ज़्यादा कर सकते हो। और ये टाइमर का बटन है, इससे आप इसके टाइमर को सेट कर सकते हो कि आप इसे कितना कितने घंटे के लिए आप इसे यूज करना है। और ये हमें मेटल का मेटल का ऊपर में ये फ्रेम मिल जाता है।
ताकि इसमें जो हीट निकले वो यदि यहाँ पर ये प्लास्टिक का रहता तो वो पिघल सकता था, इसीलिए यहाँ पर मेटल का फ्रेम दिया गया है सिर्फ आगे में, और सारा का सारा बॉडी प्लास्टिक का है। चलिए मैं आपको इसे दिखाता हूँ किस तरीक़ा से ये वर्क करता है। सबसे पहले ये हमारा इलेक्ट्रिक बोर्ड है, इसमें हम डायरेक्टली प्लग इन कर देंगे। आप इसे डायरेक्टली प्लग इन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका वजन बहुत ही कम है, जिससे ये टूटने का कोई डर नहीं है। तो चलिए हम इसे ऑन करते हैं। सबसे पहले बोर्ड का स्विच जो है वो ऑन कर देंगे, फिर हम इसका इसके पावर का स्विच ऑन करेंगे। पावर का स्विच ऑन करते ही लगभग दो से तीन सेकेंड में इसका जो टंगस्टन वायर है, सॉरी nicrome wire है, वो रेड हॉट हो जाएगा। आप देख सकते हो ये रेड हॉट हो चुका है और इसका पंखा भी रोटेट हो रहा है। पंखा जो रोटेट हो रहा है इसका, जिसके कारण इससे गर्म हवा जो है वो बाहर की ओर निकल रहा है। मैं आपको इसके वायर को दिखाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे जो फैन है, ब्लोअर है, ये अंदर से हवा अंदर लेता है और ये बाहर की ओर फेंकता है। यहाँ पर आप ऊपर में देख सकते हो डिस्प्ले भी शो हो रहा है। इस प्लस बटन से आप इसके टेम्परेचर को कम और ज़्यादा कर सकते हो। मैक्सिमम थर्टी टू डिग्री तक इसके टेम्परेचर को कर सकते हो। और जब निगेटिव का बटन प्रेस करोगे तो इसका टेम्परेचर कम होगा और ये फिफ्टीन डिग्री तक जाएगा, लेस देन कम से कम फिफ्टीन डिग्री तक जाएगा। और यहाँ पे आप देखो स्पीड का बटन जब आप प्रेस करोगे तो डबल एच और डबल एल आएगा, मतलब कि डबल एच आएगा मतलब कि हाई है, डबल लो आएगा, डबल एल आएगा मतलब कि लो है। और इससे आप इसके टाइम को सेट कर सकते हो। टाइमर है यहाँ पे, आपको कितने आवर के लिए इसे सेट करना है कि आपको आपको इसके इसको लगातार कितने आवर तक इसे चलाना है। तो एक से लेकर बारह घंटा तक इसमें ऑप्शन आता है, एक से लेकर बारह घंटा तक आप इसे सेट कर सकते हो। चलिए मैं आपको आगे से इसे दिखा देता हूँ। इस इस room heater को मैंने अमेजन से बाय किया सेवन हंड्रेड एटी नाइन में। यदि आपका रूम छोटा है, दस बाय दस का है, तो आप इसे बाय कर सकते हो। लो कॉस्ट लो कॉस्ट में ये आपको अच्छा सा room heater मिल जाएगा। और दस बाय दस का यदि रूम है आपका तो ये ये सही से आपका रूम को हीट कर देगा। यदि आप आधा घंटा पहले चला दोगे तो आपके रूम को हीट कर देगा। और यदि आपका रूम बड़ा है, दस बाय बीस का है या फिर दस बाय पंद्रह का है, तो आपके लिए ये उतना ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। हाँ, यदि आप इसे लगा के छोड़ दोगे एक दो घंटा पहले तो आपका रूम का, आपके रूम का टेम्परेचर को ये ज़्यादा कर सकता है। और नहीं नहीं यदि आप पढ़ कहीं पे पढ़ रहे हो, रूम किचन में खाना बना रहे हो और इसे आप सामने में लगा दोगे तो आपके लिए ये बेस्ट है, छोटा सा room heater. ये छोटा सा room heater मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यदि आपको अच्छा लगा तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, या फिर आप कौन सा room heater यूज करते हो तो वो मुझे कमेंट करके बताना। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।